Hi guys, welcome back to my channel Oshi ki Rasoi and art. तो मैं आपको आज बहुत ही नई recipe बताने जा रही हूँ। तो देखिए ये बहुत ही क्रंची है, ये आलू का बना हुआ है। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं ये recipe बनाना। तो हम सबसे पहले एक बाउल ले लेंगे, उसमें एक कटोरी मैदा डाल देंगे। मैं इस कटोरी से मेजर करके डाली हुई हूँ, आप भी ऐसे ही मेजर कर ले। अब उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे। जिस तरीके से मैं मसल रही हूँ ना, वैसे ही आप भी अपने हथेली के हेल्प से दोनों हथेली को आपस में रगड़ते हैं ना, वैसे ही मसल करके इसको डाल दें। इसको डालने से डाइजेस्टिव सिस्टम सही रहता है गाइस। आप जब भी ऑयल वाला बनाते हैं तो आप इसका यूज़ ज़रूर करें। जो अजवाइन डाली हुई हूँ ना, उसका यूज़ आप ज़रूर करें। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। उसको बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे, मसल लेंगे। उसके बाद हम इसमें दो बड़ा चम्मच ऑयल डाल देंगे। मैं रिफाइंड ऑयल का यूज़ की हूँ, आप जो खाते हैं बस सरसों का ऑयल ना डालें, उसके बाद कोई सा भी आप डाल सकते हैं। अब इसको हम थोड़ा थोड़ा पानी करके मिक्स करेंगे। ध्यान रहे कि हम एक साथ बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा यूज़ करके इसमें हम मिक्स करते जाएंगे। जिस तरीके से हम आटा गूंदने के लिए लोई बनाते हैं ना, वैसे ही सेम इसको बनाना है, इसका पेस्ट तैयार करना है। तो देखिए मैं किस तरीके से इसको मसलते हुए बना रही हूँ। जितना हम अच्छे से हथेली के दबा लेंगे इसको अच्छे से, देखिए इस तरीके से आपका आटा तैयार होना चाहिए। अब उसको हम दस मिनट के लिए रख देंगे। उसके बाद हम अगला प्रोसेस करते हैं। ये आलू उबला हुआ है, मैं बड़ा आलू ली थी। अब इसको हम अच्छे से दबा लेंगे। आपके पास इस तरीके से पुश करने का नहीं है तो आप अपने हथेली का हेल्प कर सकते हैं और हथेली से अच्छे से आप मसल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास यही होगा तभी बनेगा। अब ये तैयार हो गया। अब हम एक कढ़ाई रखेंगे गैस में, इसमें दो चम्मच हम ऑयल डाल देंगे। उसके बाद जब ऑयल गर्म हो जाए ना, तो हम इसमें लहसुन को मैं क्रश करके रखी हुई है, तो आप भी इस तरीके से घीस कर रख ले और इसको हम ब्राउन होते तक थोड़ा सा भून लेंगे। दो मिर्ची को छोटे छोटे काट करके हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद मैं बहुत कम प्याज ली थी, करीब ये आधा ही था, तो इसको भी मैं छोटे छोटे टुकड़ों में काट ली थी और इसमें फिर डाल दिए। अब हम जो आलू तैयार किए हुए थे ना, उसको इसमें हम डाल देंगे। इस तरीके से आप हाथ से मसल लें और फिर आलू को इसमें डाल दें। उसके बाद इसमें हम हरी वाली धनिया की पत्तियां को बारीक काट लिए हुए हैं, उसको भी हम इसमें डाल देंगे। और जिस तरीके से मैं पहले पुश कर रही थी ना, वैसे ही हम इसमें पुश करेंगे। जैसे मैं पुश कर रही हूँ आप देखो। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इस स्पैचुला के हेल्प से भी पुश कर सकते हैं। सिर्फ इसको मिक्स करना है।
हैं।
अब इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। नमक ज़्यादा नहीं डालेंगे, कम ही डालेंगे। और इसमें थोड़ा सा हम हल्दी डाल देंगे बस कलर लाने के लिए। अब इसको हम आपस में मिक्स कर देंगे। देखिए ये बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है। अब जो ढक कर के रखे हुए थे ना, जिसको हम गोंदे हुए थे, उसको हम थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से आप थोड़ा थोड़ा दबा लें। अब इसका हम छोटा सा लोई निकाल लेंगे। देखिए मैं किस साइज में और किस तरीके से इसको दबा रही हूँ। ऐसे ही आप दबा ले और इसको जैसे हम रोटी को बेलते हैं ना, वैसे ही सेम बेलना है। इसमें हम साइज नहीं देखेंगे, हमारा साइज़ बिगड़ेगा तो भी इसे अच्छा बनेगा गाइस। तो आप ये मत सोचो कि मेरा टेढ़ा बन रहा है तो क्या बनेगा कि नहीं, ये तो आप बिल्कुल भी ना सोचो, क्योंकि मैं बहुत ही आसान तरीका बता रही हूँ और एकदम स्वादिष्ट नाश्ता बता रही हूँ आपको। तो इस तरीके से हम बेल लेंगे। बस आपको साइज़ बड़ा करना है गाइस, और आप टेढ़ा बेलो चाहे जैसे भी बेलो, लेकिन ये तो इजीली साइज़ से बेला ही जाता है। मैं जैसे रोलर की हेल्प से बेल रही हूँ ना, वैसे ही आप भी बेलते जाए। देखिए ये एकदम परफेक्ट बन रहा है। बस मेरे recipe को आप लास्ट तक ज़रूर देखना। जो gujhiya बनाने वाला सांचा रहता है ना, उसको हम ले लेंगे और इसमें रख देंगे। जैसे मैं रखी हूँ ना, आप भी वैसे रखिए। और जो आलू का बैटर बना हुआ था ना, उसको हम इसमें फिलअप कर देंगे। देखिए इस तरीके से आप भी करें। जैसे जैसे मैं बनाते जा रही हूँ ना, आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें, फिर आपका देखना बहुत ही परफेक्ट बनेगा गाइज। इस तरीके से हम आलू को डाल देंगे और इसको दोनों साइड से पकड़ करके देखिए कैसे हम थोड़ा सा पुश करेंगे। अब जो एक्स्ट्रा निकला हुआ है ना, उसको हम फेंकेंगे नहीं, उसको हम निकाल करके जो दूसरा वाला बनाएंगे ना, उसमें हम डाल देंगे। देखिए ये निकाल रही हूँ और बहुत ही परफेक्ट बना है। तो है ना आसान ये recipe बनाना, और बहुत ही यम्मी रहता है गाइस। आप इसको चटनी के साथ, सॉस के साथ खा सकते हो। अब हम सेकंड वाला मैं बना करके आपको दिखा रही हूँ। सेम ऐसे ही हम एक लोई लेंगे, अब उसको फिर से बेलेंगे। आप इसको इवनिंग में भी नाश्ता के तौर पर बना करके खा सकते हैं, बच्चों को खिला सकते हैं, क्योंकि यह बहुत ही यम्मी रहता है और खाने में तो बहुत ही क्रंची बनने वाला है। तो आप देखते बस जाओ, फिर जा कर के तुरंत आप बना लो गाइस। ये देखो हमारा सेकंड भी तैयार होने जा रहा है। ऐसे ही आप बेलते जाए, ये चिपकता नहीं है गाइस, मैदा कभी चिपकता नहीं है, तो ये इजली बाहर आ जाता है। जैसे देखो मैं जितना भी पतला बेलूँ, लेकिन इसको उठाऊंगी तो ये ऊपर निकल ही जाएगा।
और हम फिर से उस सांचे को ले लेंगे और सांचे में डाल देंगे। देखिए कितना इजी है बनाना इसको। अब इसमें हम फिर से आलू डालेंगे। इस तरीके से हम आलू को डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भरेंगे, मीडियम साइज़ में बनाएंगे और मीडियम आलू को डालेंगे। इस तरीके से gujhiya सांचा में आप gujhiya बनाए थे, लेकिन आपने इस तरीके से आलू वाला नाश्ता नहीं बनाया था, ना ही किसी ने बताया है गाइस। तो मैं पहली बता रही हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना और कमेंट करके बताना कि मेरी ये recipe आपको कैसी लगी। अब इस तरीके से हम जो ऊपर निकला है उसको निकाल लेंगे। देखिए एकदम आराम से ये इजीली निकल जाता है गाइस, ज़्यादा झंझट या कोई परेशानी कुछ की दिक्कत नहीं है। देखिए हमारा शेप बिल्कुल सब तैयार हो गया गाइस। देखिए कितना परफेक्ट बना हुआ है ना। इस तरीके से आप आलू से फिलिंग भर करके आप नया नाश्ता बना सकते हैं। अब हम जितना छानने के लिए उसको तल कर निकालने के लिए ऑयल की ज़रूरत है उतना हम कढ़ाई में डाल देंगे और ऑयल को गर्म होने देंगे। देखिए मेरा ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम एक एक करके सबको डालते जाएंगे। अगर आप इस नाश्ता को एक बार बना लेंगे ना तो आपको बार बार बनाने को मन करेगा, क्योंकि ये खाने में बहुत ही यम्मी रहता है और बहुत इजी तरीके से बन जाता है। आप सुबह के नाश्ता में भी इसको बना सकते हैं या फिर शाम को भी इसको नाश्ते के तौर पर खा सकते हैं। जब ऑयल में आप डालेंगे ना तो बहुत ही केयरफुली तरीके से डालें। जब आप फर्स्ट टाइम बनाने लगते हैं ना थोड़ा घबराहट होता है, तो कभी-कभी हाथ में ऑयल छिटक भी जाता है, तो इसलिए मैं बोल रही हूँ कि बहुत ही केयरफुली तरीके से डालेंगे। अब हम एक एक करके ऐसे ही पलटा लेंगे। देखिए अभी से ही ये बहुत अच्छा दिखने लग रहा है, इसका टेक्सचर बहुत अच्छा दिख रहा है गाइस, और बहुत ही यम्मी तो बनेगा ही, टेस्ट तो आएगा ही। अब इसको हम ब्राउन होते तक भुनेंगे, थोड़ा रेड टाइप दिखता है ना, वैसे ही इसको करना है और धीरे धीरे करके इसको हम पलटा लेंगे। देखना आपको लास्ट में दिखाऊंगी, ये बिल्कुल टूटा नहीं रहेगा कोई भी कोने से कोई भी साइड से। इसको हम हाई फ्लेम में नहीं पकाएंगे, इसको लो फ्लेम में पकाएंगे। अब देखिए हमारा ब्राउन हो गया है, थोड़ा थोड़ा रेड हो गया है, मतलब इसको अब थोड़ा सा और पकाएंगे गाइस। और इस तरीके से आपको पकाना है। और देखिए रेडी हो गया ना हमारा ये आलू वाली नाश्ता। तो इस तरीके से आप निकाल लेंगे एक बर्तन में और बहुत ही यम्मी लग रहा है देखने में गाइस। तो आप इसको आराम से निकाल लें। अब आप कमेंट करके बताना कि मेरी ये recipe आपको कैसी लगी, क्योंकि मैं बहुत ही अच्छे तरीके से आपको बताई हुई हूँ।
अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और कमेंट करके बताना कि मेरी ये recipe आपको कैसी लगी। गर्मी में तो सब बच्चे भी घर में रहते हैं, सब साथ में ही रहते हैं क्योंकि स्कूल का छुट्टी भी हो गया है। तो आप इस तरीके से नाश्ता बना करके बच्चों को भी खिला सकते हैं गाइस। तो लास्ट में आप कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। Bye bye guys.